नग्ते कर यह टेस्ट टेस्ट इस बर्ट और यह जो की टेस्ट बड़ इसमें लगने लाइध का 250 से 100 टेस्ट सेल्सों और यह जो पचास से सोट टेस्ट सेलसेट यह बिसिकली Čट गूलेस देडके क्विल भी सने निडने तो आपको इसी ओष्या हटाब में आख खना है डार्ट सहल फिल लाइट सेल फिलिंटरमीडِ एक और जो डिस्कुस के ते टिस्ट सेल और में लगे पाउस से सो नहीं डुनिए बीट्ण से उब और देख सकते हैं यह बेसल सेल्स है और यह साइड में यह तिन टाइप के सेल्स लार्क डाइक रिंट इंटर्मेडियेट इस देस्ट पूर एपिथीलियल सेल्स और इस दा गस्टेटरी एफरेंट नौ और इस टेस्ट बड़ इस इनर्वेटेड वाई इबाउट फिफ्टी नर्वाइबर इनर्वेट करेगा और हर एक नर्वाइबर लगबग फाइब टेस्ट बड़ से इन्पूर रेसीब करता है ठीक है वाइसावर सद्यानक ना आपको इस वर्दा फिर कुछ पॉइंट याद करने वाला जो फैंजी फॉम पैपलाई अपने पांस चार्थर के अरते हैं तीक ये फिर लाइसावर रेस फाथ रहे टेस्ट मॉइ था ये तर्वट करात इंपने ब्रांच अशियन लाफ फिर खेंड लाफ इन पॉर्ट पॉर्च रोग्छ यावर्च ट्रिंबे बने ब्रांच ऑंप फेंड फ्री लाफ ट्र द्यम मॉब में ब्राइसाव this codir-dimpenny branch of facial nerve lies in the genuculate ganglia and this glossopharyngeal nerve cell body lies in the petrosal ganglia and the cell body of a gas nerve will lie in the nodrose ganglia and from this ganglia the fibers go to nucleus tractus solitarus of the medulla nucleus of tractus solitarus NTS of the medulla and these the first order neurons which reaches to the NTS of the medulla and from there NTS neurons of second-order will arise and it will ascend to the epsilateral medial laminiscus through epsilateral medial laminiscus and project to VPN that is ventral posterior medial nucleus ophthalmos ठीक है और यहां यह second degree neurons थे हैं यहां से शुरू होंगे three degree neurons और वो जाएंगे आपके anterior insula and frontal operculum in cerebral cortex anterior insula and frontal operculum of cerebral cortex तो यह basically pathway or some diagram अभी देख लेते हैं एक बार and this is the whole diagrammatic representation coronatym pennings cell body lying in the genucleid ganglion glossopharyngeal cell body lying in the petrosal ganglion and this part pharynx carried by vagus nerve and its cell ganglion is lying in the nodos ganglion reaching to the NTS and then going to the ventral posterior medial nucleus ophthalmos and from there it is going into entry insula and frontal operculum entry insula frontal operculum that is gustatory cortex तो इसी दपाथवे for the test modality receptor and transaction उमामी टेस्ट जो न्यू टेस्ट है वो MSG की कारण ज्यादा टेकर होता MSG is mono sodium glutamate और उमामी टेस्ट लगवग स्वीट की तरह ही होता है ठीक है लेकिन थोरा इस्टेंडर स्वीपने से स्का टेस्ट डिफेरेंट होता है फिर आते हैं जो पार्टिकल्स हैं वह जाकर बाइन करेंगे स्वीट टेस्ट की रिसेप्टर पर जिससे क्या होता है जी पी सीर का एक्टिवेशन होगा अभी डिसक्स किया था कि स्वीट टेस्ट ए रिसेप्टर ऑफ टाइप जी पीसी आर ठीकर है इसको यहां पर अल्फा गस्टिवस गारण आई पी थी और डीजी बने का जिसके कारण की कल्सियम का इंट्रसलर ली लेवल बढ़ेगा और इसके लीवल बढ़ने क्या होता एक डिसटर होता है ट्रांजियन्ट रिसेप्टर प्रोटेंशियल मफाइब यह एक्टिवेट होता जिसके कारण होता है रिलीज एटीपी एटीपी लिए जोगा और यहाँ एटीपी एज निरो ट्रांस्मीटर बाइन करेगा आपके फ्रेंट नर्फर और इंपल्स को कडिकर आएगा अब अब है कि यह था आपना डिसकी ली डिसकसन जो तभी देख रहे थे वो स्वीट सिगनयलिंगे बारे में था जो सोल्टी टेस्ट को रिसीप करने वादो टेस्ट वर होगे उनके टेस्ट लपर इनेक चनल होता है इप हिलीन सोडियम चैनल और यह इनक चैनल क्या होता सोडियम प्लस का दो तरीके हैं एक तो एक प्लस आयन्स इनेक चैनल के थूई इंटरी कर जाये इनेक्ट चैनल के थूफ अंदर जाएगा जीसे काण्ड डिप्लाइशन होगा दूसरा तरीका है वो क्या त्रीक फिल्ट प्लस एक पर इंटर करके चैनल को ब्लॉक कर देंगे जिसके कान्ड के बाहर नी जा पाएगा ठीक है यहां पर अपने दोपा दिखाया भी आपर इनक पर मीट दाइंटरी अप्रोटोन्स कंट्रिबुटिंग तरीका है कि यह तरीका है डिपराइशन करने का दूसरा क्या है इस प्रस आइंस अल्सो बाइंट तो कल्सियम चैनल पोटेशियम चैनल सब्सक्राइशन किया सकता है